हाँ, ये वीडियो एक थॉट एक्सपेरिमेंट है जो कि मैंने आप लोगों के साथ किया है अभी, कि अगर हमारे कैप्टन कूल, हमारे कैप्टन माही, जो अभी रिसेंटली पांचवा आईपीएल जीत चुके हैं, आखिर कुछ तो बात होगी ना, कुछ तो खास होगा कि इतने सारे आईपीएल में से पांच बार हिस्ट्री क्रिएट कर दी है कि महेंद्र सिंह धोनी अपने कैप्टनसी में पांचवीं बार चेन्नई सुपर किंग को आईपीएल जितवाए हैं। और ना सिर्फ यही, T twenty world cup, world cup, test, बहुत सारे वनडे, बहुत सारी सीरीज इनके कैप्टन, अम, कैप्टनसी में रह के भारत जीती है। तो आज मैं आप सभी को एक, एक थॉट एक्सपेरिमेंट करना चाहता हूं कि अगर यूपीएससी के मेंटर अगर MS DHONI होते तो कुछ 10 बातों का जिक्र ये आपसे करते। ये जो 2023 का Prelims निकला है ना, जिससे, अ, बहुत लोग सेटिस्फाइड नहीं है। मैं ये नहीं कहूंगा खराब है, नहीं, बहुत लोग सेटिस्फाइड नहीं है। तो इसके पर्सपेक्टिव में अगर MS DHONI आपके मेंटोर होते तो क्या कहते? सबसे पहले तो, अ, मैं चेन्नई सुपर किंग को ढेर सारी बधाइयां यार, मतलब काबिल के पात्र हैं। बड़ा, हाँ, हालांकि बहुत बड़ा आईपीएल फैन नहीं हूं मैं, लेकिन, अ, MS DHONI का बहुत बड़ा फैन हूं, मतलब बहुत बड़ा। तो हमें ऑफ कोर्स पर्सनैलिटी से सीखना चाहिए, उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए। और MS DHONI वैसी पर्सनैलिटी हैं कि हर एक फील्ड में, हर एक क्षेत्र में लोग इनसे सीखते हैं, चाहे वो, अ, कॉर्पोरेट हो गया, बिजनेस हो गया, या स्टूडेंट्स हो गए, एस्पिरेंट्स हो गए, या फिर, अ, क्रिकेट हो गया, या फिर कोई भी गेम हो गया, है ना। तो सबसे पहला हम डिस्कस करते हैं कि अगर MS DHONI होते तो क्या आपको सलाह देते। MS DHONI अगर होते दोस्तों तो आपको ये full no full solution, basically MS हमेशा से इस बात का ध्यान रखते हैं कि अगर मैं अपने जूनियर्स को, अगर मैं अपने, अ, मेंटीज को गाइड कर रहा हूं तो उनको स्पून फीडिंग ना करूं, मतलब सब कुछ परोस के ना दे दूं। कभी भी वो अपने मेंटीज को पूरा सोल्यूशन नहीं बताते हैं प्रॉब्लम का। तो आप भी अगर यूपीएससी सिविल सर्विसेज का एग्जाम दे रहे हैं या फिर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप पूरा सॉल्यूशन मत देखिए। बहुत सारे एस्पिरेंट हैं, उनको लगता है कि सर बस कुछ करा दो मेरा, बस कुछ करा दो, मतलब नैया पार करा दो। नहीं, आपको ही करना है। At the end of the day you have to do it, nobody else will come and कहेगा कि भाई आप ले जाओ क्रेडिट, आपको करना है। MS DHONI का हमेशा जितने इनके टीम मेंबर्स हैं उनका यही कहना है कि कभी भी माही ने फुल सॉल्यूशन किसी प्लान का नहीं दिया, वो सिर्फ एक हिंट देते थे, वो एक जरिया बताते थे। आपके मेंटर भी आपको यही करते हैं, हम भी यही करते हैं, हम सिर्फ आपको एक हिंट बताएंगे, जरिया बताएंगे, है ना। चलना तो आपको है, सेल्फ स्टडी तो आपको करनी है, रिवीजन तो आपको करना है। तो कभी भी आप फुल सॉल्यूशन अगर कोई आपको बता रहा है तो फिर आप गलत रास्ते पे हैं, आप गलत मेंटोर के साथ हैं, है ना। साथ ही साथ ये तो हो गया। नाउ MS DHONI से मैं आपको ये वीडियो, ये इमेज देख रहे हैं आप, ये इमेज एक यूपीएससी टॉपर की है। यूपीएससी टॉपर ने 2020 में ये कहा था कि मेरे सक्सेस की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो देता हूं मैं, सफलता का राज MS DHONI है, क्योंकि उन्होंने कहा था अपने एक इंटरव्यू में, accept the change, work hard and rule it. उन्होंने ये कहा था कि बदलते जमाने के साथ आप सीखिए। उन्होंने ये कहा था कि जैसे जैसे जमाना बदल रहा है आप भी वैसे बदलिए, लेकिन जैसे आप बदल रहे हैं तो वर्क हार्ड, बहुत मेहनत करिए और रूल कर लीजिए उस पर। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हमारा ये बदलता पैटर्न है ना, किसी ने आपसे ये तो नहीं कहा कि यूपीएससी में पैटर्न ही नहीं बदलेगा, किसी ने आपसे ये भी नहीं कहा कि भाई यूपीएससी में ट्रेंड नहीं बदलेगा, बिल्कुल कहीं ऐसा लिखा तो है नहीं। बदलना जायज है और लाजमी सी बात है, वक्त बदल रहा है, जमाना बदल रहा है, हम बदल रहे हैं, आप बदल रहे हैं, तो बदलना तो लाजमी सी बात है, है ना। सो एक्सेप्ट द चेंज, इसको एक्सेप्ट करिए, जहां जहां गलती हो गई वहां सुधार करिए और फिर इस पे वर्क हार्ड करिए, जहां से भी आपको लगे, पेपर वन से लेकर पेपर टू में, सी सैट में अगर आपको लगता है कि मुझे यहां गलती हो गई तो हो गया 24 घंटे, हो गया 48 घंटे, बस अब नहीं शोक मनाना है, अब आगे बढ़ना है और कुछ कर दिखाना है। हमें एनालाइज करना होगा कि हमने कहां गलती की है और फिर वहां से हमें आगे बढ़ना है, बहुत आगे बढ़ना है। जिंदगी बस यहीं थोड़ी खत्म होती है। नेक्स्ट अटेम्प्ट देना है, अगर नेक्स्ट अटेम्प्ट नहीं देना है तो कुछ और करना है लाइफ में। UPSC is not the end, right? So work hard and rule it. तीसरा पॉइंट है, द, इन्होंने कहा कि the process is more important than the result. बहुत इंपॉर्टेंट है। हम रिजल्ट पे फोकस करते हैं, पूरी दुनिया लग गई है कट ऑफ बताने में, पूरा सब कुछ पूरा लग गया है कि भाई इतनी कट ऑफ होगी, उतनी कट ऑफ होगी, आप भी परेशान होंगे क्या होगा, लेकिन हम प्रोसेस पे ध्यान नहीं देते हैं, हम रिजल्ट पे ध्यान देते हैं। रिजल्ट एक बाई प्रोडक्ट है, हम बाई प्रोडक्ट पे ध्यान देते हैं क्योंकि हम इमोशनल हो जाते हैं उस टाइम पे, भावनात्मक हो जाते हैं, भाव में बह जाते हैं, दर्द है, तकलीफ है, सुख है, शांति, भावनाओं में बह गए हैं, हम प्रोसेस पे ध्यान ही नहीं देते। So we have to focus more in the process. Process मतलब कि step by step, step by step. Result पे हमें फोकस नहीं करना, क्योंकि रिजल्ट हमारे कंट्रोल में नहीं है। आपके कंट्रोल में हो सकता है, लेकिन मेरे कंट्रोल में तो रिजल्ट नहीं है, है ना। तो हमारे कंट्रोल में क्या है? हमारी पढ़ाई, हमारी मेहनत, हमारा रिवीजन, हमारी बुक लिस्ट, हमारी तैयारी, और हम मॉक टेस्ट दे रहे हैं, हमारा एनालिसिस है। ये नहीं है हमारे कंट्रोल में जो रिजल्ट है। आपने देखा ना कि बहुत सारे ऐसे लोग थे, बहुत पढ़ के गए थे, बहुत ज़्यादा, उनका, उनका यही कहना था कि अगर शायद हम पढ़ के नहीं भी जाते तो पेपर हमारा ऐसा ही होता, क्योंकि हमने जो ट्राई किया है, जो हमने मेहनत की है पिछले एक साल में, वो based on the current pattern, based on the elimination technique, based on the trend, पिछले 10 साल में हमने यही किया है। तो कंट्रोल करिए अपने इमोशंस को। MS DHONI भी जब इनके फेवर में चीज़ें नहीं होती हैं तो ये कंट्रोल करते हैं। बहुत सारे ऐसे मैचेस थे जहां पर ये हारने की कगार पे आ गए थे, but he controlled himself, his emotions, and then focus on the work than result. Perseverance, आपको सबको पता ही होगी इनकी स्टोरी, और ये बिल्कुल IAS लॉबी में भी ऐसा ही है। बहुत मध्यम वर्गीय परिवार से, सामान्य परिवार से लोग आते हैं और कहां-कहां तक पहुंच जाते हैं। जर्नी बहुत लंबी है, इनकी जर्नी भी ऐसी ही लंबी थी। MS DHONI का कहना है कि वो कभी भी ये सोचे नहीं थे कि वो इतने बड़े, इतने महान प्लेयर बन जाएंगे कि लोग उनकी पूजा करेंगे, लेकिन वो प्रोसेस को फॉलो कर रहे थे, वो स्टेप बाय स्टेप चल रहे थे। परसिवियरेंस, धोनी की जर्नी जो है वो अपने आप में ही एक काबिल तारीफ है। मतलब कि धीरे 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 निरंतरता, कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनका जो नेवर गिविंग अप एटीट्यूड है ना, वही इनको यहां तक बनाया है। तो आपके लिए भी never give up, never ever give up, ठीक है, नेवर गिव अप। मुझे ये विश्वास है कि शायद आप मेरी बात एज ए मेंटोर मान रहे होंगे। नेवर गिव अप, ठीक है, आप में है वो शिद्दत, आप में है वो ताकत, you will do it, मुझे विश्वास है। सेल्फ बिलीव, जब महेंद्र सिंह धोनी का एग्जाम्पल आईआईटी मद्रास के एक पेपर में आया था कि हेल्प करिए MS DHONI को कॉइन, मतलब टॉस जिताने के लिए, ये पेपर है वो, ये मेरे ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, आईआईटी मद्रास में आया था, ये maternal and energy balance semester का एग्जाम था। सो, हर जगह हर फील्ड में इनके एग्जाम्पल्स जाते हैं। सेल्फ बिलीफ क्या होता है? बहुत सारे ऐसे सिचुएशंस होते हैं जब आ, हमें ये लगता है कि शायद मैं नहीं कर पाऊंगा, शायद मैं इस पूरी की पूरी टीम को लेकर नहीं चल पाऊंगा, या शायद मैं वो पूरे पूरी सब्जेक्ट नहीं रिवाइज कर पाऊंगा, मैंने साल भर इतनी मेहनत की है, मैं नहीं कर पाऊंगा, मेरे पास टाइम नहीं है। सेल्फ बिलीव बहुत इंपॉर्टेंट है। समाज में मत जाइए, जब बहुत लोग सोशल एक्सेप्टेंस को सेल्फ बिलीव मान लेते हैं कि नहीं यार वो तो मना कर रहा है कि मेरे अंदर ये क्वालिटी नहीं है तो मैं नहीं करूंगा। सेल्फ बिलीव वो नहीं होता है। Self belief is from your inner self. बाहरी दुनिया में मत जाइए अपना जवाब ढूंढने के लिए खुद के बारे में, खुद से जवाब ढूंढिए अपना, अपने आप से ढूंढिए, यकीन करिए अपने आप पे, ट्रस्ट करिए अपने आप पे, तो फिर आप आगे बढ़ सकते हैं, मतलब फाड़ सकते हैं दुनिया, फोड़ सकते हैं, ठीक है। तो इन्होंने भी Dhoni's unwavering self confidence teaches us to trust our abilities and have faith in our skills. अरे एक ही पेपर खराब हुआ है ना, या फिर एक पेपर में आप अच्छा नहीं किए, इसका मतलब ये नहीं कि आपकी तैयारी खराब है, इसका मतलब ये नहीं कि आपका स्केड्यूल, आपका टाइम टेबल खराब है, या फिर जो आपने नहीं पढ़ा वो आया इसका मतलब आपने कुछ नहीं पढ़ा, ऐसा कुछ नहीं है। ये जो वो टाइम चल रहा है बहुत क्रूशियल टाइम चल रहा है। This is the time when you make it और break it. Please do not break it, please let's make it, let's make it once again और शुरू करते हैं फिर से, ठीक है। आप लोगों के लिए मैंने टोपी पहनी है ताकि थोड़ा सा फील आ जाए। When the odds are against us, just believe yourself. And next है मेंटल टफनेस। ये तो इतनी इंपॉर्टेंट चीज है कि हमें किसी भी डोमेन में, ये लाइफ का एक बहुत ही सुंदर पार्ट है। अ, अगर हम मेंटली स्ट्रांग ना हो तो फिर शायद हम, हम, हम एग्जिस्ट ही नहीं कर पाएंगे, हम अपने इमोशंस में बहते जाएंगे। मेंटली स्ट्रांग होने का मतलब यही है कि अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखिए। अगर आप सैड हैं तो भाई कंट्रोल में रखिए ताकि सम, आपके आजू बाजू लोगों को या फिर फर्क पड़ने बंद हो जाए, है ना। तो आपको मेंटल टफनेस रखनी है। Dhoni's ability to handle pressure, आपको देखा ही होगा कि MS DHONI जब तीन विकेट गिर जाता था, चार विकेट गिर जाता था, तब MS DHONI आते थे और भाई उस प्रेशर में आके खेलते थे। सो प्रेशर में आके खेलने का मतलब ये just believe yourself, just control your emotions. ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है और मेंटल रेजिलियंस देता है, कंपोजर देता है, ठीक है। सो मेंटल टफनेस, इसके लिए बहुत एक्सरसाइज होती है। इसके लिए योग, प्राणायाम, meditation, running, listening to music, जो आपकी मेंटल स्ट्रेंथ को बढ़ाए। फॉलो करिए ऐसे लोगों को, है ना। अगला आता है हमारा डिसीजन मेकिंग। बहुत सारे लोग दस दिन, बीस दिन, एक महीना, दो महीने, साल भर लगा देते हैं एक फैसला लेने में। No, decision making is the right analysis, focus and do it. तुरंत, इतना टाइम मत लगाइए डिसीजन। सही डिसीजन लीजिए, सही डिसीजन लेके फिर सोचने का क्या मतलब है। पहले डिसीजन लीजिए, क्योंकि हमारे पास इतना वक्त नहीं है लाइफ में कि आप इतना सोचेंगे दो दिन, दस दिन, बीस दिन। कुछ समय लीजिए, बस फटाक से एक्शन लीजिए। डिसीजन मेकिंग बहुत क्लेवर चीज होती है और MS DHONI बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ डिसीजन लेते हैं और उसको सही प्रूव करते हैं। इसमें कई सारी चीजें आती हैं। अगर आपको नहीं देना है यूपीएससी तो डिसीजन लीजिए, एक दिन में काम खत्म करिए। Do not delay, do not procrastinate it, क्योंकि आपका वक्त खत्म हो रहा है और वक्त खत्म, लिमिटेड वक्त है सिर्फ आपके पास, वो माइनस होते जा रहा है आपके लाइफ से। सो एनालाइज करिए अपनी सिचुएशन को केयरफुली और फिर प्रोस एंड कॉन्स के साथ आपके फैसले का क्या पॉजिटिव होगा, आपके फैसले का नेगेटिव क्या होगा, क्योंकि he was the captain as well और इनके फैसले डिपेंड करते थे, तो आपके भी फैसले आपके फैमिली पे, आपके आने वाले कल पे डिपेंड करेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है राइट डिसीजन मेकिंग। साथ ही साथ में ह्यूमिलिटी, ये बहुत बहुत, अ, क्रूशियल पार्ट है। जब हमें किसी छोटी सी सक्सेस मिल जाती है या फिर जब एक आप यूपीएससी क्रैक कर लेते हैं या IAS बन जाते हैं, बड़े बड़े पद पे चले जाते हैं, तो हमें ये जो ह्यूमिलिटी वाली है ना, विनम्र और झुक कर रहना, जितने बड़े आप बनते जाएंगे उतना आपको झुक कर रहना पड़ेगा। यही यही सृष्टि का नियम है, ऐसे ही संसार आगे अच्छे से चल सकता है। यहाँ आप देख सकते हैं ये जितनी फ़ैन फॉलोइंग है, ये ये लड़का दौड़ के आया है और इनका पैर छूने, ये सो ये क्वालिटी है, ये लोग सीखना चाहिए, इनसे लोग सीखते भी हैं, है ना। कल रात में जब MS DHONI जीत गए थे तो हार्दिक पांड्या ने कहा था कि मुझे खुशी है कि मैं हारा हूं तो किससे हारा हूं, ये मेरे गुरु हैं। भगवान इनके साथ भी थे, भगवान मेरे साथ भी थे, लेकिन आज इनका दिन था। तो ह्यूमिलिटी बहुत ज़रूरी है। Dhoni remains humble, teaching us the value of staying grounded and treating everyone with respect. साथ ही साथ डिसीजन मेकिंग का तो हमने कर लिया है, और कंट्रोल नॉट कंट्रोल, यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात इन्होंने कही है कि इन्होंने कहा कि जो मेरे कंट्रोल में है मैं उसी पे रूल कर सकता हूं, जो मेरे कंट्रोल में है मैं उसी पे गेम खेल सकता हूं, उसी पे इंप्लीमेंट, उसी पे एनालाइज खेल सकता हूं, लेकिन जो मेरे कंट्रोल में नहीं है उस पे मैं कुछ नहीं कर सकता। सेम चीज वही आपके रिजल्ट पे, आपके रिजल्ट पे आपका कंट्रोल नहीं है। अगर आपको लगता है कि अगर आप फेल हो गए हैं या आपको सिलेक्शन के लिए और मार्क्स चाहिए तो you work on it because it's under your control. Selection is not your control, selection is result. लेकिन आपको लगता है कि सिलेक्शन कब आएगा, जब मुझे 50, 60, 70 मार्क्स और चाहिए। सेम गोज टू हिम, इनको भी यही लगता था कि मेरा सिलेक्शन नहीं हो रहा क्योंकि मेरा स्कोर कम है, मतलब बैटिंग बॉलिंग ओवरऑल स्कोर कम है। तो ये फोकस कहाँ करते थे? फोकस अपने प्रैक्टिस में करते थे, फोकस अपने शॉट्स में करते थे, फोकस अपनी टाइमिंग में करते थे, स्ट्रेंथ में करते थे, मेंटल टफनेस में करते थे। आपको भी इसी तरीके से फोकस करना होगा। ऑलराइट। और last but not the least, मैं बहुत लंबा सेशन को नहीं ले जाना चाहता हूं। महेंद्र सिंह धोनी को कई सारे अवार्डों से नवाजा गया है, जिसमें से एक already he is at lieutenant colonel territorial army. ये अगर रिटायर भी हो जाएंगे तो ये इस पोजीशन पे हैं, लेफ्टिनेंट कर्नल पोजीशन पे, और भी कई सारे पदों से इनको नवाजा गया है। सो, आप लाइफ में किसी को भी अपना रोल मॉडल मान सकते हैं। मैंने सिर्फ इसलिए दिखाया क्योंकि ये एक ऐसी पर्सनालिटी है, कई पर्सनालिटी में से एक ऐसी पर्सनालिटी है जो कि हर डोमेन में ये फिट बैठते हैं, because he is kind of that personality. जैसे हमारे एपीजे अब्दुल कलाम, जैसे हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी। तो आपके भी रोल मॉडल कई हो सकते हैं, आप उनको फॉलो करिए, उनको सुनिए, उनको देखिए कि आखिर वो क्या किया करते थे जब वो लाइफ में कभी उनको चैलेंजेस ने तोड़ दिया हो, जब मरोड़ दिया हो, तो फिर कैसे वो खड़े हुए, है ना। बहुत ज़्यादा मैं नहीं बोलना चाहता हूं, लेकिन हाँ, this is the right attitude towards life. जुड़िए, मैं एक मेंटर भी हूं यहाँ पर, और ऐसी ही बातें हम लोग Aspirants के साथ करते हैं ताकि उनका मनोबल बढ़े, उनकी, उन, उनकी इच्छा शक्ति बढ़े, मेंटल टफनेस, स्ट्रेंथ बढ़े। तो रॉब ये वो बैच है जहां पर सिविल सर्विसेज की तैयारी होगी, IAS PCS के लोग यहां पर आएंगे और फिर एक अच्छा शानदार भारत बनाएंगे। उससे पहले आपको सिलेक्शन लेना होगा। सिलेक्शन लेने के लिए आपको क्या करना है, आपको।
जय हिंद नाम का कोड यूज करना है यहाँ पर, ठीक है। तो जय हिंद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, जय हिंद यूज करिए और 80 से 85% डिस्काउंट आपको मिलेगा ताकि आपकी पढ़ाई शानदार हो, लाल जवाब हो, है ना। कोई भी डाउट हो दोस्त प्लीज पूछिएगा, झिझक मत करिएगा, हम लोग यही हैं, कमेंट सेक्शन में आपको मिलेंगे। और ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार, जय हिंद, साइनिंग ऑफ।